Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है ग्यारह नवंबर और देखेंगे आज के पूरे current affairs. तो इस वीडियो को आप बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। लास्ट में current affairs की क्विज है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह के डेली वीडियोज़ मिलती रहे। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग के प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, तो उस लिंक को भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे current affairs की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का current affairs. बहुत इंपॉर्टेंट है, most important current affairs question है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें। पहला क्वेश्चन है, इनमें से किस भारतीय पहलवान ने 10 नवंबर 2018 को पैंसठ किलो के वर्ग में दुनिया में नंबर वन रैंक हासिल किया है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बजरंग पूनिया। ठीक है, ऑप्शन बी बजरंग पूनिया। देखिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दूं, 10 नवंबर 2018 को भारतीय पहलवान जो है बजरंग पूनिया ने पैंसठ किलो के वर्ग में दुनिया में नंबर एक रैंक हासिल किया है। ठीक है, नंबर एक। और यहाँ पे बता दें कि उन्हें यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग की सूची में छियानवे अंकों के साथ रैंकिंग तालिका में सबसे ऊपर रखा गया है। ठीक है, यहाँ पे ये याद रखें छियानवे अंकों के साथ रैंकिंग तालिका में सबसे ऊपर पर, सबसे शीर्ष पर है। अच्छा, दूसरे नंबर पर कौन है? क्यूबा के हैं अलेजेंड्रो एनरिक, छियासठ अंकों के साथ नंबर दो पर हैं। क्यूबा के अलेजेंड्रो एनरिक, क्यूबा के अलेजेंड्रो एनरिक हैं। ठीक है, सिक्सटी सिक्स, छियासठ अंकों के साथ दूसरे नंबर पर। और रूस के अखमेद जकायेव नंबर तीन पर हैं। रूस के अखमेद जकायेव तीसरे नंबर पर हैं। और जापान के ताकुटो ओटुगुरु नंबर चार पर हैं। तो किस भारतीय पहलवान ने 10 नवंबर 2018 को पैंसठ किलो के वर्ग में दुनिया में नंबर वन रैंक हासिल किया है? भारतीय पहलवान बजरंग पूनिया। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड में सीबीडीटी में कितने नए सदस्य नियुक्त किए गए? सीबीडीटी यानी central board of direct taxes, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, नए सदस्य नियुक्त किए गए हैं दोस्तों। इसमें तीन, कितने? तीन सदस्य। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि पीके दास, अखिलेश रंजन और नीना कुमार, कौन कौन से? पीके दास, अखिलेश रंजन और नीना कुमार को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी CBDT, central board of direct taxes में नए सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। सभी तीन अधिकारी भारतीय राजस्व सेवा के बैच से हैं। ठीक है, आई भारतीय राजस्व सेवा के उन्नीस सौ बयासी बैच से हैं, IRS Indian revenue service. CBDT की बात करें तो वर्तमान चेयरमैन है सीबीडीटी के सुशील चंद्रा, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। सीबीडीटी दोस्तों ये क्या है? IT विभाग के लिए नीति तैयार करता है जिससे देश में प्रत्यक्ष कर कानूनों को लागू करने का कार्य सौंपा गया है। ठीक है, जो डायरेक्ट टैक्स डायरेक्ट टैक्स है के कानूनों को लागू करने का कार्य सौंपा गया है। ठीक है, तो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, इंग्लिश में सीबीडीटी यानी central board of direct taxes, कितने नए मेंबर्स नियुक्त किए गए हैं? तीन मेंबर्स। कौन कौन से? पी के दास, अखिलेश रंजन और नीना कुमार। ये याद रखिएगा। और तीनों ये I R S है, उन्नीस सौ बयासी बैच के हैं। सुशील चंद्रा वर्तमान में सीबीडीटी के अध्यक्ष है, चेयरमैन है। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, वीडियो दोस्तों लाइक जरूर कर दिया करें मोटिवेशन के लिए, सपोर्ट करने के लिए। तो आज टारगेट है वीडियो में पंद्रह हज़ार लाइक्स का। वीडियो पसंद आए आपके लिए थोड़ा भी मदद मिलता हो तो प्लीज़ फटाफट वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। हाल ही में दो हज़ार अठारह की एटीपी वर्ल्ड टूर अवार्ड की घोषणा की गई, इनमें से किसने comeback player of the year award जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नोवाक जोकोविच, ऑप्शन ए राइट है। ठीक है, आपको बता दें कि 9 नवंबर 2018 को एटीपी वर्ल्ड टूर अवार्ड की घोषणा की गई है, जिसमें से comeback player of the year किसे किसने जीता है? ये जीता है नोवाक जोकोविच। ठीक है, नोवाक जोकोविच। आपको बता दें कि जोकोविच के जो कोच हैं मरियान वाजडा को भी ATP coach of the year नामित किया गया है। ठीक है, ATP coach of the year किसे नामित किया गया है? जोकोविच के कोच मरियान वाजडा। और आपको बता दें कि राफेल नडाल ने टेनिस कोर्ट पर और उसके बाहर निष्पक्ष खेल पेशेवरता और अखंडता के लिए स्टीफन एडवर्ड स्पोर्ट्सशिप अवार्ड जीता है। ठीक है, राफेल नडाल ने। ठीक है, राफेल नडाल ने कौन सा अवार्ड जीता है? कोर्ट पर उसके बाहर निष्पक्ष खेल पेशेवरता के लिए, अखंडता के लिए स्टीफन एडवर्ड स्पोर्ट्सशिप अवार्ड। और रोजर फेडरर ने जीता है पसंदीदा खिलाड़ी का पुरस्कार। ठीक है, प्रशंसकों के पसंदीदा खिलाड़ी का पुरस्कार जीता है रोजर फेडरर ने। तो हाल ही में 2018 की एटीपी वर्ल्ड टूर अवार्ड की घोषणा की गई, इसमें इसकी किसने comeback player of the year award जीता है? ये जीता है नोवाक जोकोविच, option A. Question number fourth है, किस शहर में मोदी जी ने 12 नवंबर 2018 को वाराणसी में गंगा नदी पर पहले बहुमॉडल टर्मिनल का उद्घाटन करेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वाराणसी। ठीक है, वाराणसी। देखिए आपको बता दें कि मोदी जी 12 नवंबर दो अठारह को वाराणसी में गंगा नदी पर पहले बहुमॉडल टर्मिनल का उद्घाटन करेंगे। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? अंतर्देशीय जलमार्गों को परिवहन के लिए एक सस्ता और अधिक पर्यावरण अनुकूल माध्यम के रूप में बढ़ावा देना। और ये बहु मॉडल टर्मिनल का निर्माण जल मार्ग विकास परियोजना के तहत किया जा रहा है। अंतर्देशीय भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण परियोजना की कार्यान्वयन एजेंसी है। ठीक है, तो याद रखिएगा किस शहर में मोदी जी 12 नवंबर दो अठारह को वाराणसी में गंगा नदी पर पहले बहु मॉडल टर्मिनल का उद्घाटन करेंगे? वाराणसी में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कितने राज्यों में चुनाव आयोग ने 12 नवंबर से एग्जिट पोल पर प्रतिबंध लगा दिया है? एग्जिट पोल, ठीक है। तो ये एग्जिट पोल क्या होता है कि एग्जिट पोल मतदान केंद्रों से बाहर निकलने के तुरंत बाद मतदाताओं पर किया गया एक सर्वेक्षण है। तो ये किया गया पाँच राज्यों में, ठीक है। अभी पाँच राज्यों में कौन कौन से राज्यों में चुनाव है? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम, तेलंगाना और राजस्थान में बारह नवंबर से एग्जिट पोल पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। और ये जो आपको बता दें कि जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत चुनाव आयोग ने मतदान के प्रारंभ होने से इसके समाप्त होने के आधा घंटा बाद तक एग्जिट एग्जिट पोल पर प्रतिबंध लगा दिया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चुनाव आयोग की बात करें, स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, वर्तमान में चुनाव आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं ओपी रावत, ओपी रावत मुख्य चुनाव आयुक्त। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन से पत्रकार ने 8 नवंबर 2018 को साहस के लिए 2018 का प्रेस फ्रीडम अवार्ड जीता है? तो ये जीत लिया है स्वाति चतुर्वेदी, ऑप्शन ए। देखिए आपको बता दें, पत्रकार स्वाति चतुर्वेदी ने 8 नवंबर 2018 को साहस के लिए 2018 का प्रेस फ्रीडम अवार्ड जीता है। और उन्होंने अपनी पुस्तक I am a troll inside the secret world of the BJP digital army के लिए पुरस्कार जीता, ठीक है। पुस्तक का नाम है I am a troll inside the secret world of the BJP digital army. आपको बता दें, पुरस्कार समारोह में पेरिस स्थित रिपोर्ट्स साइंस फ्रंटियर्स के यूके संस्करण या रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा लंदन में आयोजित किया गया था, ठीक है। तो जीत लिया है स्वाति चतुर्वेदी ने साहस के लिए प्रेस फ्रीडम अवार्ड। किस देश में पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए मोदी जी चौदह नवंबर दो अठारह को जाएँगे? तो ये जाएँगे सिंगापुर, ठीक है, सिंगापुर, ऑप्शन सी। आपको बता दें, तेरहवें पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए नरेंद्र मोदी चौदह नवंबर दो अठारह को सिंगापुर जाएँगे। और एशिया प्रशांत क्षेत्र एक प्रमुख मंच है। इसमें बता दें कि भारत, चीन, जापान, कोरिया गणराज्य, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और दस दस आसियान सदस्य राज्य शासित हैं। स्थापना हुई थी इसकी 2005 में, ठीक है। पूर्व एशिया शिखर, इसकी स्थापना कब हुई थी? 2005 में, ठीक है। पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन सिंगापुर जाएँगे मोदी जी भाग लेने के लिए, पार्टिसिपेट करने के लिए। ग्लोबल कूलिंग इनोवेशन शिखर सम्मेलन 12 नवंबर दो अठारह को किस शहर में होगा? तो किस शहर में होगा ये? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नई दिल्ली, ठीक है, नई दिल्ली में। देखिए दोस्तों, 12 नवंबर दो अठारह को नई दिल्ली में केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री जो हैं डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा दो दिवसीय कूलिंग इनोवेशन शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा, केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन। इस शिखर सम्मेलन में ग्लोबल कूलिंग पुरस्कार प्रतियोगिता को भी शुरू की जाएगी। इसका उद्देश्य क्या है?
एक आवासीय शीतलन समाधान के विकास को बढ़ावा देना, इसमें कम से कम पाँच गुना कम जलवायु प्रभाव पड़ता है। ठीक है, तो ये होगा नई दिल्ली में, कूलिंग इनोवेशन शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दस नवंबर को, ऑप्शन सी। हर साल दस नवंबर को शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है दोस्तों वो मनाया जाता है अट्ठाईस फरवरी को। ठीक है, अट्ठाईस फरवरी को। इसी दिन रमन प्रभाव की खोज हुई थी। और विश्व विज्ञान दिवस दस नवंबर को। ठीक है, अट्ठाईस फरवरी दस नवंबर, कंफ्यूज नहीं होना है। और आपको बता दें कि इस दिन का लक्ष्य यह सुनिश्चित करना है कि नागरिकों को विज्ञान के विकास के बारे में सूचित किया जाए। दो हज़ार अठारह के लिए, दो हज़ार अठारह के लिए थीम क्या है इसका? थीम है science a human right. Science a human right विश्व विज्ञान दिवस दो हज़ार अठारह की थीम है, दस नवंबर को मनाया जाता है। भारत के प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अशोक कुमार गुप्ता। किसको? अशोक कुमार गुप्ता को नियुक्त किया गया है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। और वह सीसीआई के तत्कालीन अध्यक्ष सुधीर मित्तल की जगह लेंगे। ठीक है, सुधीर मित्तल की जगह लेंगे, ये भी आपको याद रखना है। देखिए, आपको बता दें कि जो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग है 2002 को लागू करने के लिए जिम्मेदार भारत सरकार की एक संवैधानिक निकाय है। इसकी स्थापना हुई थी 14 अक्टूबर 2003 को स्थापित किया गया था भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई। तो ये सुधीर मित्तल की जगह लेंगे अशोक कुमार गुप्ता, नए अध्यक्ष होंगे भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के। ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गोवा में। सभी स्टूडेंट ने डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। हाल ही में किसे यूके के मानद डायरेक्टर से सम्मानित किया गया है? मानद डायरेक्टर उपाधि से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन दे रखे हैं, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें दोस्तों। मोटिवेशन करने के लिए पंद्रह हज़ार लाइक्स फटाफट वीडियो लाइक कर दे। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों के साथ जो तैयारी करें सभी के साथ शेयर करिए, सभी को बताइए चैनल के बारे में। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। दोस्तों मैं कल मैंने यहाँ पे 2018 की टॉप 50 करेन्ट अफेयर्स वीडियोस बनाई है, तो जस्ट यहाँ पे एंड स्क्रीन में प्ले होगा, आप जरूर देख लें। 2018 से पूरे टॉप 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की इस वीडियो, इस वीडियो में पूरा कवर किया हूँ। ठीक है, चलिए आपका दिन शुभ हो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।